दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आपसे माफ़ी चाहता हूं कि कुछ तकनीकी खराबी होने की वजह से, इंटरनेट कनेक्शन लॉस होने की वजह से मैं आपसे जुड़ नहीं पाया। आ, लेकिन वापस उसी बात पर आते हैं कि बाड़मेर का एक व्यक्ति जो बीते करीब साढ़े तीन दशक पैंतीस सालों से pakistan की जेल में बंद है। जब वो करीब चार दशक पहले जब वो युवा थे, जवान थे, तब गलती से पाकिस्तान चले गए थे और उसके बाद जब पाकिस्तान से वो पाकिस्तान में पकड़े गए, पाकिस्तान में पकड़े जाने के बाद उनको वहाँ की जेल में डाल दिया गया और बताया जाता है कि हैदराबाद की जो सेंट्रल जेल है इसमें बीते 35 साल से भगुसिंह बंद हैं। बताया यह भी जाता है कि परिवार को इस बात की जानकारी काफ़ी सालों बाद जब पता चली, उस वक्त तक वो लोग सारे लोग इस पड़ताल में लगे हुए थे कि आखिर भगुसिंह गायब कहाँ पर हैं। लेकिन बाद में ये पता चला कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो नब्बे के दशक के बाद वहाँ पर तारबंदी खींची गई, लोगों को इस बात की जानकारी कम थी कि ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा अब यहाँ पर लग गई है और अब यहाँ पर एक कदम दूर जाने पर ही घुसपैठ कहा जाएगा और उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। सबसे पहले तो मैं आप सभी से एक बात का निवेदन ज़रूर करूंगा कि एक बार सारे जो इस लाइव से जुड़े हुए लोग हैं वो सारे लोग इस बात को शेयर करें, क्योंकि बाड़मेर का एक बच्चा, बाड़मेर का बंदा जो पहले एक युवा था वो आज बुज़ुर्ग हो चुका है। तीस पैंतीस साल का था तब वो वहाँ पर गया था, जेल में बंद था। आज पैंतीस साल से वो लगातार बिना किसी सज़ा सुनाए वो जेल में है। और आज जब जयपुर के जो गजानंद शर्मा है उनकी रिहाई पैंतीस साल के बाद आज जब मोदी सरकार ने पाकिस्तान से बात करके करवाई है, तो उसके बाद भगुसिंह के परिवार के लोग, चाहे उनकी पत्नी लक्ष्मी हो, चाहे उनके बच्चे हो, वो सारे के सारे इस बात को लेकर अब ये उम्मीद कर रहे हैं, अब ये आ, उनका भरोसा मोदी सरकार पर जगा है कि जिस तरीके से उन्होंने भगुसिंह समेत तीस पाकिस्तानी जेल में बंद भारतीयों को रिहा तेरह अगस्त 2018 को करवाया है, वैसे कि वैसे वो भगुसिंह की भी सुध लें। जी हाँ, chouhtan उपखंड जो है बाड़मेर के ज़्यादा दूर नहीं है, साठ किलोमीटर दूर, पचास साठ किलोमीटर दूर chouhtan कस्बा पड़ता है। उससे थोड़ा दूर आगे करीब पच्चीस से तीस किलोमीटर दूर आगे धनाऊ गांव है और धनाऊ गांव से ज़्यादा नहीं, हवाई दूरी अगर उसकी मान ली जाए तो बामुश्किल पंद्रह किलोमीटर, दस पंद्रह किलोमीटर दूर पाकिस्तान की सीमा है। और पाकिस्तान की जो सीमा है यहाँ पर तारबंदी जो भारत और पाकिस्तान के बीच में की गई थी, ये वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के दौरान इसकी पूरी योजना बनी और उसके बाद यहाँ पर पाकिस्तान और भारत के बीच में सीमा रेखा खींच ली गई। और इस दौरान यहाँ पर पशु मवेशी चराते हुए कई पाकिस्तानी जेलों में भारतीय बंद हो गए। और यूपीए सरकार जब थी उस वक्त भी यहाँ पर काफ़ी कुछ प्रयास किए गए, कई लोगों को यहाँ पर जेल से रिहा करवाया गया। और जेल से रिहा करवाने के बाद जब वो यहाँ पर वापस लौट कर आए तो उन्होंने भारत सरकार का खूब अभिनंदन किया, खूब उनको धन्यवाद ज्ञापित किया, क्योंकि एक नरक से निकल कर वो लोग वापस अपने घरों की तरफ लौटे, जबकि उनको उम्मीद नहीं थी। उनको ये लग रहा था कि उनकी जो ज़िंदगी है वो आधी से ज़्यादा पाकिस्तान की जेलों में बंद होकर bharteey kaidi के रूप में ख़त्म हो चुके हैं और उनकी जो मौत है वो भी कहीं सरबजीत की तरह पाकिस्तान की बंद जेलों में ना हो। ये उनकी वहाँ पर टेंशन थी। इस टेंशन से यूपीए फर्स्ट के टाइम, यूपीए सेकंड के टाइम काफ़ी प्रयास हुए। बाड़मेर के जो तत्कालीन सांसद थे हरीश चौधरी, उन्होंने भी कई पाकिस्तानी जेलों में बंद भारतीयों को रिहा करवाया, लेकिन भगुसिंह की आज दिन तक किसी भी तरीके से कोई भी खबर अभी तक उनको नहीं मिली है। मैं आप सभी से निवेदन एक बार फिर कर रहा हूँ, पहले भी किया है, जो मुझे आ, कुछ लोग फेसबुक लाइव पर देख रहे हैं उन सबसे निवेदन कि चूंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है, जयपुर का गजानंद शर्मा जो है वो 35 साल बाद भारतीय जेल भारतीय भारतीय सरजमीन पर वापस आया, pakistan की जेल में वो बंद था और उसके बाद आज इस बात की उम्मीद है कि धानाऊ जो chouhtan इलाके का एक कस्बा है, वहाँ का जो gohad ka tala इलाका है, वहाँ से जो ये भारतीय व्यक्ति भगुसिंह करीब नब्बे के दशक के आसपास 86 या 87 में वो वहाँ पाकिस्तान की जेल के अंदर, जो अभी हैदराबाद सेंट्रल जेल में बताया जाता है वो बंद है, वहाँ से उसको छुड़ाने के लिए प्रयास जो किए जाने थे वो किए नहीं गए हैं। लोगों की काफ़ी उम्मीद है, कई लोगों से इस संबंध में जब गजानंद शर्मा की रिहाई की बात सामने आई कि सत्ताईस मछुआरों समेत तीन चार लोग दूसरे हैं वो भी छूट रहे हैं, उनमें गजानंद शर्मा जो जयपुर निवासी है वो पैंतीस साल बाद रिहा होकर आ रहे हैं, आ गए हैं। vaagha border से उन्होंने आज अपनी सरजमीन पर कदम रखा है। उनके परिवार के लोगों ने मोदी सरकार का खूब इस्तकबाल किया है, धन्यवाद ज्ञापित किया है। लेकिन ऐसे कई लोग हैं जो लखपत जो जेल है लाहौर की, उसके अंदर भी बंद है बताया जाता है। जैसे आज से कई साल पहले एक स्टोरी जो मैंने एक चैनल के लिए किया था आज तक के लिए, लकीर का सच, जो 2005 में मैंने विजय विद्रोही जब यहाँ पर हुआ करते थे आज तक के राजस्थान के ब्यूरो हेड, उस दौरान हमारे द्वारा एक स्टोरी की गई थी जब जोधपुर संभाग को मेरे बॉस उस वक्त लोकेंद्र सिंह संभाला करते थे। जयपुर को, जयपुर से एक विशेष टीम के द्वारा ये निर्देशित किया गया कि इन लोगों के लिए एक स्टोरी करना है। तब 2005-6 में chouhtan के करीब दर्जन भर गांवों में जाकर हमने करीब 25 लोगों की स्टोरी की थी, जिसमें कई लोगों को कुछ सालों बाद रिहा करवाया गया था।
लेकिन बार बार एक ही सवाल आता है कि आखिर जो ये लक्ष्मी कंवर है, जो जो धनाऊ गांव की रहने वाली है और इनके जो पति हैं भगुसिंह, ये चार दशकों से जेल में बंद हैं और बावजूद इसके किसी भी तरीके से कोई भी पहल अभी तक ये नहीं हुई है जिससे भगुसिंह को हैदराबाद की सेंट्रल जेल से रिहा करवाए जाने के प्रयास किए जाएं। इसके अलावा हनीफा जो हैं वो भी यहाँ पाकिस्तान की जेल में अपने बंद जो पति हैं इसके जमालुद्दीन के रिहाई के लिए लगातार उम्मीद की रह कर रही हैं। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि जमालुद्दीन खान जो है वो उन्नीस सौ छियासी नाइनटीन एटी सिक्स में वो भूलवश मवेशी चराते हुए पाकिस्तान की जेल के अंदर बंद कर दिए गए थे और पाकिस्तान की पुलिस ने उनको पकड़ा था, जबकि बताया जाता है कि भगुसिंह जो है वो उसको पाकिस्तान के रेंजर्स ने पकड़ा था। और परिवार को जमालुद्दीन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में ख़त लिखा था और बताया था कि वो कराची की एक जेल के अंदर बंद हैं और यह भी लिखा था कि पंद्रह दिन बाद चूंकि उसका कोई जुर्म प्रमाणित नहीं हो पाया है इसलिए उसको रिहा कर दिया जाएगा। ये उन, उन, उन्नीस सौ इक्यानवे में उस, उन्होंने लिखा था। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद आज दिन तक न तो उनका कोई संदेश आया है, न ही ऐसा कोई ख़त मिला है जिसके ज़रिए उनका परिवार जो है वो ये उम्मीद कर पाए कि उनका जो घर का मुखिया है वो अभी तक ज़िंदा है। जबकि सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो महिलाएं हैं ये यहाँ पर पैंतीस से चालीस साल हो गए ये इसी बात को लेकर अपने बच्चों को पाले जा रही हैं, अपना सुहाग की जो निशानी है वो मिटा नहीं रही है, चूड़ियाँ नहीं उतार रही है कि एक न एक दिन उनका पति जो है, उनका सुहाग जो है वो वापस ज़रूर लौटेगा। हालांकि ये बताया जाता है कि जो सरबजीत हैं उन पर जब हमला हुआ था तब भी परिवार के लोगों ने काफ़ी प्रयास किए थे, परिवार के लोगों ने काफ़ी सरकार से उम्मीद की थी कि कहीं सरबजीत की तरह उनके भी जो परिवार की मुखिया हैं, जो जेलों में बंद हैं, उनको मार न दिया जाए, उनको इस तरीके से पाकिस्तान की जेलों में जिस तरीके से भारतीयों के ऊपर बार बार अत्याचार होते हैं वैसे अत्याचार इन पर न हो। और इसके लिए उन्होंने कई पत्र भी लिखे, लेकिन कई साल से वो भी पत्र शायद रद्दी की टोकरी में चले गए। इसी तरीके से सरकार को कई चिट्ठियां भी भेजी गई, उन चिट्ठियों का कोई जवाब नहीं आया। और ऐसे एक स्वरूपे का तला के साहूराम जो है वो इकतीस मई उन्नीस सौ उन्नबे को सीमा सुरक्षा बल की सीमा चौकी पर लकड़ी की आपूर्ति, वो bsf के लिए लकड़ियां काटते हुए लकड़ी की आपूर्ति करने के दौरान रास्ता भटक कर सीमा पार कर पाकिस्तान चले गए थे और वहां पर उन्हें रेंजर्स ने पकड़ लिया था। ये बहुत सालों पुरानी बातें हैं, कई दशक बीत गए। उनके बच्चे जो थे उस वक्त दूध पीते बच्चे जो हैं, दूध मुँहे बच्चे हैं, वो आज उनकी खुद की शादियाँ हो गई, उनके खुद के बच्चे हो गए हैं, लेकिन आज दिन तक उन्होंने अपने पिता को नहीं देखा है। उनकी जो पत्नियाँ हैं वो अपने जो पति हैं उनको बिल्कुल भुला चुकी हैं, उनका चेहरा भुला चुकी हैं, उनको ये पता नहीं है कि आज वो किस हालात में हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ऐसे मुद्दों पर डिबेट भी नहीं होती। यहाँ पर दूसरे कई मुद्दे हैं जिनके ऊपर राष्ट्रीय समाचार चैनलों पर बार बार बातचीत होती है, लेकिन जो हाई प्रोफाइल मामले होते हैं जिनका जो प्रोफाइल है वो बहुत लंबा चौड़ा होता है, या फिर वो मेट्रो सिटीज़ या फिर ऐसे इलाकों में रहने वाले परिवार हैं, ऐसे परिवार जिन जो बार बार मीडिया के सामने आकर अपनी बात दिखा सकते हैं, उन परिवारों की फिर भी डिबेट कभी कई बार देखी और सुनी गई है। जैसे गजानन्द शर्मा हैं, उनके रिहाई के लिए जो जयपुर के सांसद हैं उन्होंने काफ़ी प्रयास किए। उन्होंने इसके लिए न केवल केंद्र सरकार को इसका पूरी डिटेल्स दी, पाकिस्तान से उन्होंने संपर्क साधा और आखिर 15 अगस्त से पहले, दो दिन पहले, 14 अगस्त को पाकिस्तान का आज़ादी का दिवस है और 15 अगस्त को भारतीय आज़ादी का दिवस है, और 15 अगस्त से पहले पाकिस्तान ने 30 लोगों को रिहा किया है, जिसमें जयपुर के गजानन्द शर्मा भी हैं। और गजानन्द शर्मा के साथ साथ कई दूसरे जो हैं भारतीय कैदी, उनको भी रिहा किया गया है। लेकिन इस बार भी पाकिस्तान की जेलों में बंद कई जो भारतीय, खासकर जो बाड़मेर और पश्चिमी राजस्थान के जो कैदी हैं, उनको रिहा नहीं किया गया है। जबकि ज़्यादातर मामले ज़्यादातर मामले जो हैं उनमें भूलवश वो लोग पाकिस्तान की सरजमीन पर चले गए थे, जिसके बाद से उनकी रिहाई के प्रयास नहीं किए जाने के कारण वो 35 से 40, चार चार दशक से वो लोग पाकिस्तान की जेलों में बंद हैं। आप सभी से एक बार फिर निवेदन है कि आप सारे जो लोग इस गंभीर मुद्दे पर मेरे साथ जुड़े हैं, वो सारे के सारे लोग इस बात को शेयर ज़रूर करें कि सिर्फ गजानन्द शर्मा ही नहीं, सिर्फ सरबजीत ही नहीं, ऐसे कई गजानंद हैं, ऐसे कई सरबजीत हैं जो आज कई सालों से, कई दशकों से पाकिस्तान की जेलों में बंद हैं और उनके लिए कोई प्रयास नहीं किए जा रहे हैं। ये बेहद दुखदाई बात है क्योंकि भारतीय नागरिक होने के बावजूद भी उनकी सुध नहीं ली जा रही है। सरकार बार बार ये कहती है कि पाकिस्तान की जेलों में जो बंद भारतीय हैं उनकी रिहाई के लिए वो हर संभव प्रयास करेंगे, वो हर संभव कोशिश करेंगे जो उनकी रिहाई के लिए ज़रूरी है। लेकिन आज दिन तक ऐसा कहीं पर भी कम से कम भगुसिंह के परिवार के लोगों को, जमालदीन के परिवार के लोगों को या फिर साहूराम के परिवार के लोगों को यह बात आज दिन तक महसूस नहीं हुई है कि भारतीय सरकार ने, राजस्थान की सरकार ने, स्थानीय जनप्रतिनिधियों ने उनके लिए कुछ भी ऐसा प्रयास किए हैं। आ, मैंने आपको आज से कुछ समय पहले रेशमा नामक जो बाड़मेर की एक महिला थी जिसकी मृत्यु हो गई थी पाकिस्तान में, और उसके शव को लाने के लिए जो प्रयास मानवेंद्र सिंह जो पूर्व वित्त विदेश और रक्षा मंत्री जसवंत सिंह के पुत्र हैं, पूर्व सांसद है बाड़मेर और जैसलमेर के, और साथ ही वर्तमान विधायक है वो शिव विधानसभा के, उनके द्वारा जो प्रयास किए गए वो प्रयास न केवल यहाँ के लोगों में एक नई उम्मीद को जगाने वाले प्रयास थे। उनको ये उम्मीद थी कि बहुत जल्दी जिस तरीके से एक शव को वापस लाने के प्रयास किए गए हैं, वैसे वैसे जो जिंदा लाशें पाकिस्तान की जेलों में बन चुकी हैं भारतीय कैदियों के रूप में, उनको लाने के लिए भी ऐसे ही प्रयास मानवेंद्र सिंह ज़रूर करेंगे। उनको बहुत उम्मीदें हैं। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान सरकार से, पाकिस्तान के प्रशासन से, भारतीय एम्बेसी जो वहाँ पर है, वहाँ पर विदेशों विदेश नीतियों में उनका काफ़ी दबदबा है। विदेश सरकार जो भारत के बाहर की सरकारें हैं उनसे उनके काफ़ी अच्छे संबंध हैं, जान पहचान है, इसका फ़ायदा वो ज़रूर उठाएंगे। और pakistan jail में बंद जो भारतीय हैं, खासकर बाड़मेर के जो लोग कैद हैं, उनको रिहाई की कराने के लिए मानवेंद्र सिंह के द्वारा भी कुछ प्रयास किए जाएंगे। ये बहुत बड़ा मुद्दा है जिस पर, जिसके ऊपर राष्ट्रीय स्तर पर डिबेट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे एक दो पाँच नहीं बल्कि कई लोग हैं जो पाकिस्तान के उस पार गलती से चले गए और उसके बाद वो गुमशुदा के रूप में आज भी परिवार की उम्मीद बने हुए हैं कि आज तीस, पैंतीस, चालीस साल बाद भी वो वापस ज़रूर आएंगे। कईयों की शिनाख्त भी हो चुकी है क्योंकि pakistan jail से उनके पास पत्र भी पहुंचे हैं, चाहे नाइन्टी उन्नीस सौ इक्यानवे में चाहे जमालदीन का पत्र कराची से आया हो या फिर हैदराबाद की सेंट्रल जेल से ये जो धनाऊ गांव का भगुसिंह है, इसके वहाँ पर बंद होने की, वहाँ पर जेल में होने की बात की पुष्टि हुई हो। यहाँ पर सारा के सारा परिवार भगुसिंह के परिवार में उनकी पोतियाँ भी हो चुकी हैं, लेकिन वो चालीस साल से अपने न तो बच्चों को देख पाए, न अपनी पत्नी को देख पाए, न अपने पोते पोतियों को देख पाए। चालीस साल घर से बाहर एक जेल में बिताना एक बहुत बड़ी बात है और सरकार को गंभीरता से इसको लेकर कुछ प्रयास करने पड़ेंगे, क्योंकि मैंने पहले भी कहा राष्ट्रीय स्तर पर जो मुद्दे जिनके ऊपर डिबेट करना होता है उन पर डिबेट होती नहीं है, क्योंकि आ, हर बात में प्रोफाइल देखा जाता है कि फला व्यक्ति किस इलाके का है, फला व्यक्ति क्या उनको टीआरपी दे पाएगा या नहीं। शायद यही वजह है कि इन मुद्दों पर आज दिन तक चर्चा हो नहीं पाई और ये मुद्दे केंद्र सरकार के कानों में एक बड़ा शोर बनकर गूंज नहीं पाए। और यही वजह है कि भगुसिंह जैसे, जमालदीन जैसे और साहूराम जैसे लोग आज कई दशकों से, एक दो तीन चार चार दशकों, चालीस चालीस साल से जेलों में बंद है। चाहे लखपत लाहौर जेल हो, चाहे कराची की जेल हो, चाहे हैदराबाद की सेंट्रल जेल हो, यहाँ पर अगर आप फहरिस्त ढूंढें तो पूरे राजस्थान में सबसे ज़्यादा सरहदी ज़िले बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर, गंगानगर के कई कैदी वहाँ पर हैं जो तारबंदी होने से पहले या बाद में वहाँ पर चले गए, गलती से चले गए और मवेशी चराते चराते चले गए, क्योंकि यहाँ की जो रेगिस्तानी सीमा है वो रेतीली सीमा है और यहाँ पर कई बार ऐसा होता है, कई इलाकों में ऐसा होता है कि जो तारबंदी है वो आंधियों में, रेत में दब जाती है और उसके बाद जो लोग हैं वो गलती से पाकिस्तान की सरहद में प्रवेश कर पाते हैं और वहाँ पर रेंजर्स जो है वो उनको जेलों में डाल देते हैं, वहाँ की जो पुलिस है वो उनको जेलों में डाल देती है और इनकी सुनवाई कई साल तक होती नहीं है। तो आप सभी से एक बार फिर से निवेदन जाते जाते कि आप सारे लोग इस बात को शेयर ज़रूर करें ताकि जिस तरीके से गजानन शर्मा की आज रिहाई हुई है वैसे वैसे बाड़मेर के कैदियों की भी रिहाई हो पाए। आप सभी लोग मुझसे जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद।